शिक्षार्थियों, आप सभी का स्वागत है। मैं Dr. Surendra Kumar, सहायक आचार्य, शिक्षा विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज से। आज मैं एक मुख्य विषय पर चर्चा के लिए उपस्थित हूँ। यह विषय बीए शिक्षा शास्त्र जो प्रथम सेमेस्टर का पाठ्यक्रम है, इस प्रथम सेमेस्टर का जो प्रश्न पत्र है जिसका कोड UGED 101 Principles of Education यानी शिक्षा के सिद्धांत है, इसके खंड दो जो अधिगम का मनोविज्ञान है उसी के इकाई पाँच में जो पाठ्यक्रम का अर्थ, प्रकार एवं उसके सिद्धांत है, इसी विषय पर मैं चर्चा के लिए आज उपस्थित हूँ। आज हम इस विषय के अंतर्गत पाठ्यक्रम का अर्थ, उसका संप्रत्यय, उसके कंसेप्ट को जानने का प्रयास करेंगे। विभिन्न परिभाषाओं के माध्यम से सर्वप्रथम हम इसके अर्थ को स्पष्ट करने का प्रयास करेंगे। तत्पश्चात इसके कितने प्रकार हैं इस पर भी विस्तार से चर्चा करेंगे और अंत में इसके कौन-कौन से सिद्धांत हैं इस विषय पर भी चर्चा करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने विषय पर। विषय है पाठ्यक्रम। पाठ्यक्रम जिसे अंग्रेजी में करिकुलम कहते हैं, इसे कुछ लोग पाठचर्या भी कहते हैं। हम सभी जानते हैं शिक्षा के कुछ निश्चित उद्देश्य होते हैं और उन्हीं उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए अनेक विषयों का अध्ययन करना पड़ता है, अनेक क्रियाओं को करना पड़ता है, अनेक क्रियाओं का प्रशिक्षण लेना पड़ता है। शिक्षा के जो निश्चित उद्देश्य होते हैं उन्हीं निश्चित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए विभिन्न विषयों के ज्ञान एवं क्रियाओं के प्रशिक्षण को पाठ्यक्रम कहते हैं।
अगर हम इसके शाब्दिक अर्थ पर जाएं तो इसे अंग्रेजी में करिकुलम कहते हैं, जिसे माना जाता है कि यह लैटिन शब्द क्यूरेर से बना हुआ है। इस लैटिन शब्द क्यूरेर का अर्थ है दौड़ना और इस प्रकार करिकुलम का अर्थ हुआ दौड़ का मैदान। जिस प्रकार एक खिलाड़ी किसी मैदान में दौड़कर अपने लक्ष्य को प्राप्त करता है या कोई व्यक्ति दौड़कर अपने लक्ष्य को प्राप्त करता है, ठीक उसी प्रकार से एक विद्यार्थी को अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए पाठ्यक्रम को अपनाना पड़ता है, पाठ्यक्रम को पूरा करना पड़ता है। इन्हीं पाठ्यक्रम को पूरा करते हुए हम अपने उद्देश्यों को, अपने शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त करने में सफल होते हैं। पाठ्यक्रम प्राचीन काल में विद्यालयों में कक्षाओं में किए जाने वाले कार्यों तक ही सीमित था। आधुनिक समय में विद्यालय की कक्षाओं में किए जाने वाले कार्य, पुस्तकालयों में लिए जाने वाले अनुभव, प्रयोगशालाओं में लिए जाने वाले अनुभव, कार्यशालाओं में लिए जाने वाले अनुभव, खेल के मैदान में विद्यार्थियों के द्वारा लिए जाने वाले अनुभव, साहित्यिक और सांस्कृतिक मंचों पर प्राप्त अनुभवों को भी सम्मिलित किया जाता है। इस प्रकार से देखा जाए तो पाठ्यक्रम केवल पाठ्यक्रमीय या कक्षागत क्रियाओं तक ही सीमित नहीं है, बल्कि पाठ्यक्रमीय एवं पाठ्य सहगामी क्रियाओं को भी इसमें सम्मिलित किया जाता है। इसके अर्थ को हम विभिन्न विद्वानों के परिभाषाओं के माध्यम से भी जानने का प्रयास करते हैं, जिससे इसका अर्थ और स्पष्ट हो जाएगा। मुनरो ने विद्यालय की समस्त क्रियाओं को पाठ्यक्रम माना है। इसके अंतर्गत पाठ्यक्रमीय एवं समस्त पाठ्य सहगामी क्रियाओं को सम्मिलित माना जाता है। मुनरो का मानना था कि पाठ्यक्रम में वे सभी क्रियाएं सम्मिलित हैं जिनका हम शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए विद्यालय में उपयोग करते हैं। इस प्रकार देखा जाए तो इन्होंने समस्त पाठ्यक्रमीय एवं पाठ्य सहगामी क्रियाओं का योग माना है कि यह पाठ्यक्रम है। एक अन्य विद्वान कनिंघम है। कनिंघम ने पाठ्यक्रम को एक साधन माना है। कनिंघम के अनुसार पाठ्यक्रम एक कलाकार यानी शिक्षक के हाथ में एक यंत्र है जिससे वह अपनी सामग्री यानी शिष्य को अपने आदर्श यानी लक्ष्य के अनुसार अपने कलागृह यानी विद्यालय में ढालता है। इस तरह से देखा जाए तो उन्होंने पाठ्यक्रम को एक साधन माना है। एक अन्य विद्वान जो वाल्टर सी हैं, वाल्टर सी के अनुसार पाठ्यक्रम में वे समस्त अनुभव सम्मिलित हैं जिनको बालक विद्यालय के निर्देशन में प्राप्त करते हैं। इसके अंतर्गत कक्षा कक्ष की क्रियाएँ एवं उनके बाहर के समस्त कार्य एवं खेल सम्मिलित हैं। इस तरह से अगर इनकी परिभाषा का विश्लेषण किया जाए तो इन्होंने पाठ्यक्रमीय एवं पाठ्य सहगामी क्रियाओं के योग को पाठ्यक्रम माना है। फ्रॉबेल फ्रॉबेल ने जीवन का संपूर्ण अनुभव को ही पाठ्यक्रम माना है। उनके अनुसार पाठ्यक्रम को मानव जाति के संपूर्ण ज्ञान तथा अनुभवों का सार समझना चाहिए। इस प्रकार देखा जाए तो इन्होंने जो व्यक्ति का संपूर्ण जीवन का अनुभव है उसको ही पाठ्यक्रम मान लिया है। अब अगर हम इन सभी परिभाषाओं का विश्लेषण करें तो इन विश्लेषण के उपरांत पाठ्यक्रम का स्वरूप कुछ इस प्रकार उभर कर आता है, जिसमें से एक है शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए विद्यालय की समस्त क्रियाएँ, यानी विद्यालय की जो समस्त क्रियाएँ होंगी वो शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए की जाती हैं, वह सभी पाठ्यक्रम हैं। नेक्स्ट है विद्यालय में छात्रों के द्वारा शिक्षकों के निर्देशन में किया जाने वाला समस्त कार्य। यह भी उपयुक्त जो बिंदु है उसका समर्थन करता है कि विद्यालय में छात्रों के द्वारा शिक्षकों के द्वारा जो भी कार्य कराया जाएगा, चाहे वह पाठ्यक्रमीय होगा या पाठ्यसहकर्मीय क्रियाएँ होंगी, वह सभी पाठ्यक्रम हैं। नेक्स्ट है पाठ्यक्रम शिक्षार्थी के व्यक्तित्व के विकास के लिए अध्ययन का निश्चित एवं तर्कपूर्ण क्रम है। यह ऐसा तर्कपूर्ण क्रम है जिसके माध्यम से वह नवीन ज्ञान का अनुभव ग्रहण करता है तथा उसके आधार पर अपना जीवन यापन करने का प्रयास करता है। नेक्स्ट एंड लास्ट, पाठ्यक्रम जीवन के लक्ष्यों की प्राप्ति का साधन है। यानी कि जीवन जीने के लिए, जीवन के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए विद्यार्थी को जो भी जीवन से संबंधित क्रियाएँ करनी होती हैं उसको सीखने के लिए वह जो विद्यालय में एवं विद्यालय से बाहर जो भी अध्ययन करता है उसे हम पाठ्यक्रम कहते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि पाठ्यक्रम किस तरह से कक्षागत क्रियाओं के अलावा भी विद्यालय प्रांगण में, खेल के मैदान में, पुस्तकालय में, कार्यशाला में एवं प्रयोगशाला में किए जाने वाले अनुभवों को सम्मिलित करता है। अब हम पाठ्यक्रम के कितने प्रकार हैं, कौन-कौन से प्रकार हैं, इस पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं।
वैसे तो देखा जाए अनेक प्रकार के पाठ्यक्रम हैं, जितने भी पुस्तकों में आप देखेंगे पढ़ेंगे अनेक प्रकार के पाठ्यक्रम मिलेंगे आपको, लेकिन यहाँ आपके विषय वस्तु की दृष्टि से, आपके पाठ्यक्रम की दृष्टि से जो उपयोगी हैं उन्हीं पाठ्यक्रम के प्रकार पर हम अपना ध्यान केंद्रित करते हैं। ये पाठ्यक्रम है विषय केंद्रित पाठ्यक्रम, जिसे सब्जेक्ट सेंटर्ड Curriculum कहा जाता है। एक है बाल केंद्रित पाठ्यक्रम, जिसे चाइल्ड सेंटर्ड Curriculum कहा जाता है। एंड नेक्स्ट है जीवन केंद्रित पाठ्यक्रम, जिसे लाइफ सेंटर्ड Curriculum कहा जाता है। नेक्स्ट है क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम, जिसे एक्टिविटी सेंटर्ड Curriculum कहा जाता है। एंड नेक्स्ट है मिश्रित पाठ्यक्रम, जिसे फ्यूज्ड Curriculum कहा जाता है। और नेक्स्ट है एकीकृत पाठ्यक्रम, जिसे इंटीग्रेटेड Curriculum या समेकित पाठ्यक्रम कहा जाता है। और लास्ट है आधारभूत पाठ्यक्रम यानी कोर Curriculum। अब हम ये जितने भी प्रकार के पाठ्यक्रम हैं सभी पर क्रमशः अपना ध्यान केंद्रित करेंगे, उसके विषय में हम विस्तार से चर्चा करेंगे ताकि इसका संप्रत्यय आपको आसानी से समझ में आ जाए। जो विषय केंद्रित पाठ्यक्रम है, जो नाम से स्पष्ट है सब्जेक्ट सेंटर्ड, यानी इसमें विषय को महत्व दिया जाता है। इस पाठ्यक्रम में शिक्षार्थी की अपेक्षा विषयों को अधिक महत्व दिया जाता है। जिस प्रकार से प्राचीन काल में विषयों पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता था, शिक्षार्थियों पर कम ध्यान दिया जाता था, प्राचीन काल की व्यवस्था पर यह आधारित पाठ्यक्रम है, जिसमें छात्रों की रुचि, छात्रों की आवश्यकता एवं छात्रों की क्षमता को महत्व नहीं दिया जाता था। सभी छात्रों के लिए, सभी प्रकार के छात्रों के लिए एक जैसे पाठ्यक्रम को पढ़ने की व्यवस्था की जाती थी। तो इस तरह से देखा जाए, विषय केंद्रित पाठ्यक्रम में छात्रों के मनोविज्ञान को ध्यान में न रखकर केवल विषय को ध्यान में रखकर पाठ्यक्रम की रचना की जाती थी। नेक्स्ट है बाल केंद्रित पाठ्यक्रम, चाइल्ड सेंटर्ड Curriculum। नाम से स्पष्ट है कि इसमें बालकों का ध्यान दिया जाएगा, बालकों को केंद्र मानकर पाठ्यक्रम की रचना की जाती है। इसमें बच्चों के मनोविज्ञान का ध्यान दिया जाता है। जिस तरह से विषय केंद्रित पाठ्यक्रम में विषय को महत्व दिया जाता था, शिक्षार्थी को महत्व नहीं दिया जाता था, उतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता था, उसकी अपेक्षा इसमें छात्रों को अधिक महत्व दिया जाता है।
उनके रुचि को, उनकी आवश्यकता को, उनकी क्षमता को ध्यान में रखते हुए पाठ्यक्रम की रचना की जाती है। इसमें समाज की अपेक्षा व्यक्ति को महत्व दिया जाता है। व्यक्ति यानी बालक को महत्व दिया जाता है, विद्यार्थी को महत्व दिया जाता है, शिक्षार्थी को महत्व दिया जाता है। इस तरह के पाठ्यक्रम ज़्यादा उपयुक्त प्रतीत होते हैं जो आजकल अधिकतर चलन में दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है जीवन केंद्रित पाठ्यक्रम, लाइफ सेंटर्ड Curriculum। इस तरह के पाठ्यक्रम में ऐसे विषय वस्तुओं का समावेश किया जाता है, वास्तविक जीवन से संबंधित ज्ञान एवं क्रियाओं को महत्व दिया जाता है। जीवन की वास्तविक क्रियाओं में भाग लेकर ही इसे पूरा भी किया जाता है। जैसे आजकल प्रचलन में है योग क्रिया, योग विज्ञान, योग की शिक्षा। नेक्स्ट है क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम, एक्टिविटी सेंटर्ड Curriculum. क्रिया द्वारा सीखने का अवसर दिए जाने का प्रावधान जिस तरह के पाठ्यक्रम में रहता है उसे क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम कहते हैं, क्योंकि बच्चे क्रिया के द्वारा अधिक सीखते हैं। करके सीखने से उनकी रचनात्मक प्रवृत्ति का विकास होता है, उनको रचनात्मक प्रवृत्ति विकसित करने का अवसर मिलता है। और जब बच्चे क्रिया करके सीखते हैं तो उनके मानस पटल पर वह विषय वस्तु अंकित हो जाता है। इस, इसलिए आजकल देखा जाता है छोटे बच्चों का पाठ्यक्रम में क्रिया की प्रधानता अधिक रहती है। वो विद्यालय में क्रिया करके विषय वस्तुओं को सीखते हैं और घर पर भी लाते हैं, क्रिया करके उन विषय वस्तुओं को सीखने का अवसर पाते हैं। वह बात अलग है कि आजकल छोटे बच्चों के जो पाठ्यक्रम इतना ज़्यादा क्रिया प्रधान हो गए हैं कि घर पर बच्चे उतना इन्वॉल्व नहीं रह पाते हैं, बच्चों की तुलना में उनके गार्जियन ही ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं। लेकिन फिर भी गार्जियन को देखते हुए भी बच्चे बहुत कुछ सीख जाते हैं। तो इस तरह से क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम एक तरह से बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का ही रूप है, जिसमें छात्रों को क्रिया करने पर विशेष बल दिया जाता है। नेक्स्ट है मिश्रित पाठ्यक्रम, फ्यूज्ड Curriculum। इस तरह के पाठ्यक्रम में अनेक विषयों को मिलाकर एक विषय के रूप में पढ़ाया जाता है। कभी-कभी होता है कुछ एक जैसे विषय होते हैं, उन सभी विषयों को एक विषय के रूप में अध्ययन कराने से विद्यार्थियों के लिए अधिक उपयोगी होता है। जैसे कक्षा 10 तक सामाजिक विषय पढ़ाया जाता है या सामाजिक विज्ञान के रूप में पढ़ाया जाता है। इस सामाजिक विज्ञान में इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र इत्यादि विषयों को मिलाकर सामाजिक विषय के रूप में या सामाजिक विज्ञान के रूप में अध्ययन कराया जाता है। इस तरह के जिस पाठ्यक्रम में व्यवस्था होती है उसे मिश्रित पाठ्यक्रम कहा जाता है। नेक्स्ट है एकीकृत पाठ्यक्रम, इंटीग्रेटेड यानी समेकित पाठ्यक्रम।
वह पाठ्यक्रम जिसके समस्त विषयों की पाठ्य सामग्री और क्रियाओं के बीच सहसंबंध होता है, यानी कि उसने जितने भी उसके उप विषय होंगे उनमें और उसकी जो सामग्रियां होंगी उनके बीच में एक निश्चित सहसंबंध होगा, जिसे एक इकाई के रूप में विकसित किया जाता है। इसमें ज्ञान को पूर्ण इकाई के रूप में प्रस्तुत करने का प्रयास किया जाता है, या यूँ कह सकते हैं कि ज्ञान को पूर्ण इकाई के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। और इस तरह के पाठ्यक्रम का बच्चों के वास्तविक जीवन से सीधा संबंध होता है। इस तरह से देखा जाए तो एकीकृत पाठ्यक्रम छात्रों के लिए अधिक उपयोगी होता है। नेक्स्ट और लास्ट है आधारभूत पाठ्यक्रम, जिसे कोर करिकुलम कहते हैं। हम जानते हैं शिक्षा समवर्ती सूची के अंतर्गत है और शिक्षा व्यवस्था राज्य का उत्तरदायित्व है। प्रत्येक राज्य का उत्तरदायित्व है कि वह अपने राज्य में शिक्षा की व्यवस्था करे। अपने उत्तरदायित्व का निर्वहन करते हुए प्रत्येक राज्य एक निश्चित स्तर की शिक्षा की व्यवस्था करता है और किसी भी राज्य में एक निश्चित स्तर की शिक्षा व्यवस्था आवश्यक है, जिसके लिए पाठ्यक्रम को आधारभूत पाठ्यक्रम कहते हैं। अगर बच्चों का शारीरिक विकास करना है, बच्चों का मानसिक विकास करना है, बच्चों का भाषागत विकास करना है, तो उसके लिए पाठ्यक्रम की रचना जो की जाएगी वह आधारभूत पाठ्यक्रम के अंतर्गत आएगी। यद्यपि पाठ्यक्रम में छात्रों के मनोविज्ञान का ध्यान रखा जाता है, उनकी आवश्यकता, उनकी रुचि का ध्यान रखा जाता है, लेकिन आधारभूत पाठ्यक्रम क्योंकि छोटे बच्चों के लिए ज़्यादा उपयोगी होता है, छोटे बच्चे के अगर रुचि का ध्यान रखा जाएगा तो उन्हें शारीरिक रूप से सुदृढ़ नहीं कर मिलेगा, जिसके लिए उन्हें शारीरिक व्यायाम की ज़रूरत होगी, खेलकूद की ज़रूरत होगी। और कुछ पाठ्यक्रम ऐसे होते हैं जो क्षेत्र के आधार पर भी बनाना उपयुक्त होता है, उस क्षेत्र की विशेषता के आधार पर बनाना उपयुक्त होता है। और मातृभाषा का ज्ञान भी प्राथमिक स्तर से ही देना अधिक उपयोगी होता है। जब मातृभाषा का ज्ञान होगा तो उनके संप्रेषण की क्षमता भी विकसित होगी, उनके संप्रेषण की क्षमता भी सुदृढ़ होगी। इस तरह से देखा जाए जो एक मूलभूत आवश्यकता है शिक्षा, उस जब छोटे बच्चों के लिए या बालकों के लिए शिक्षा की व्यवस्था की जाती है और उनके लिए जो पाठ्यक्रम की रचना की जाती है उसे हम आधारभूत पाठ्यक्रम कहते हैं।
इस तरह से हमने देखा कि पाठ्यक्रम ये सात प्रकार के हैं और इनका हमने विस्तृत वर्णन आपके सामने प्रस्तुत किया। आशा है, उम्मीद है आपको यह अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसका संप्रत्यय आपके समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अगले बिंदु पर। अगला बिंदु है पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत। पाठ्यक्रम निर्माण के जो सिद्धांत हैं जिनका हम यहाँ पर चर्चा करेंगे वे हैं उद्देश्य प्राप्ति का सिद्धांत, उपयोगिता का सिद्धांत, वरीयता क्रम का सिद्धांत, अग्रदर्शिता या दूरदर्शिता का सिद्धांत, रुचि का सिद्धांत, सृजनात्मकता या क्रिया का सिद्धांत, स्तरानुकूलता का सिद्धांत, सुसंबद्धता का सिद्धांत और लास्ट है सामान्यीकरण का सिद्धांत। अब हम इन बिंदुओं पर एक एक करके विस्तार से चर्चा करेंगे, जिसका संपत्ति समझने में आसानी होगी। पहला है उद्देश्य प्राप्ति का सिद्धांत। हम सभी जानते हैं कि पाठ्यक्रम उद्देश्य प्राप्ति का साधन है, इसलिए चाहे वह प्राथमिक स्तर हो, चाहे वह उच्च प्राथमिक स्तर हो, चाहे वह माध्यमिक स्तर हो, चाहे वह उच्च माध्यमिक स्तर हो, कक्षा के सभी स्तर के अनुसार उद्देश्य को ध्यान में रखकर ही पाठ्यक्रम की रचना करनी चाहिए। कक्षा स्तर के अनुसार पाठ्य विषयों एवं क्रियाओं को भी रखना चाहिए। जिस स्तर का विद्यार्थी होगा उसके स्तर को ध्यान में रखते हुए, उसके उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए ही पाठ्यक्रम की रचना की जानी चाहिए। नेक्स्ट है उपयोगिता का सिद्धांत। सामान्य जीवन के लिए उपयोगी समस्त ज्ञान एवं क्रियाओं का समावेश जिस पाठ्यक्रम में होता है उसे हम उपयोगी पाठ्यक्रम भी कहते हैं और इस सिद्धांत को उपयोगिता का सिद्धांत भी कहते हैं। इसलिए स्वास्थ्य, भाषा, सामाजिक एवं सांस्कृतिक मानदंडों का ज्ञान भी इस तरह के पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया जाना आवश्यक है। वैज्ञानिक ज्ञान भी सम्मिलित किया जाना आवश्यक है। जब पाठ्यक्रम में इन सब चीज़ों का समावेश किया जाएगा तो निश्चित रूप से वह पाठ्यक्रम उपयोगी होगा। यद्यपि अगर उद्देश्य के आधार पर हम पाठ्यक्रम की रचना करते हैं तो हमारा वह पाठ्यक्रम उपयोगी हो ही जाता है। इसके साथ साथ अन्य चीज़ों को भी ध्यान रखना होगा जो विद्यार्थियों के, शिक्षार्थियों के या व्यक्तियों के जीवन के लिए उपयोगी हो। उनकी आवश्यकता, उनकी क्षमता, उनकी क्षेत्र के आधार पर पाठ्यक्रम में जब हम विषय वस्तुओं को सम्मिलित करते हैं तो वह हमारा पाठ्यक्रम उपयोगी हो जाता है और इस सिद्धांत को हम उपयोगिता का सिद्धांत कहते हैं। नेक्स्ट है वरीयता क्रम का सिद्धांत।
किसी भी कक्षा को उत्तीर्ण करने के लिए, किसी भी पाठ्यक्रम को उत्तीर्ण करने के लिए अनेक विषयों का अध्ययन करना पड़ता है, अनेक क्रियाओं को करना पड़ता है, अनेक क्रियाओं में प्रशिक्षित होना पड़ता है। इसलिए अनेक विषयों एवं क्रियाओं में से महत्वपूर्ण को वरीयता देना चाहिए। एक साथ सारे विषयों का, एक साथ सारे विषय वस्तुओं का अध्ययन किया जाना सर्वथा उपयुक्त नहीं होता है। इसलिए वरीयता के अनुसार विषय वस्तुओं का अध्ययन किया जाना आवश्यक होता है। तो जब हम कक्षा के अनुसार, विद्यार्थियों की क्षमता के अनुसार एवं कक्षा के स्तर के अनुसार पाठ्यक्रम की रचना करते हैं तो उनकी क्षमता, उनकी आयु, उनके मनोविज्ञान को ध्यान में रखते हुए पाठ्यक्रम में विषय वस्तुओं को वरीयता क्रम में रखते हुए पाठ्यक्रम की रचना करते हैं। नेक्स्ट है अग्रदर्शिता या दूरदर्शिता का सिद्धांत। अग्रदर्शिता यानी आगे के लिए तैयार करना। ऐसा पाठ्यक्रम जो छात्रों को, शिक्षार्थियों को, विद्यार्थियों को भावी जीवन के लिए तैयार करता है, भविष्य के परिवर्तनों का अनुमान लगाने का ज्ञान उसे कराता है, तो हम ये मानते हैं कि यह पाठ्यक्रम दूरदर्शिता के सिद्धांत पर आधारित है। इसलिए पाठ्यक्रम ऐसा होना चाहिए जिसमें भविष्य में होने वाले परिवर्तनों का अनुमान लगा सकने की क्षमता हो, प्राकृतिक आपदाओं का अनुमान लगाने की क्षमता हो, प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए हमें क्या उपाय करने चाहिए इसका ज्ञान उसमें सम्मिलित हो, समाहित हो। जैसे आज देखा जा रहा है, इस कोरोना काल में सभी भयभीत हैं, सभी परेशान हैं। इस तरह के स्थितियों से निपटने के लिए भी जब पाठ्यक्रम में व्यवस्था की जाएगी तो उसे ऐसा माना जाएगा कि इसमें दूरदर्शिता या अग्रदर्शिता का सिद्धांत का अनुपालन किया गया है। कंप्यूटर का ज्ञान भविष्य के लिए कंप्यूटर उपयोगी है, भविष्य के लिए ही नहीं, आधुनिक जीवन के लिए, आज के समय के लिए भी कंप्यूटर उपयोगी है। अगर प्राथमिक शिक्षा से बच्चों को कंप्यूटर का ज्ञान दिया जाए तो आज जो स्थितियाँ उत्पन्न हुई हैं, यद्यपि ग्रामीण क्षेत्रों में छात्रों के अभिभावकों के पास एक अच्छे किस्म का मोबाइल उपलब्ध है, एंड्रॉयड फ़ोन उपलब्ध है, फिर भी अज्ञानता के कारण उसमें कौन से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, किस सॉफ्टवेयर से विद्यार्थियों को पढ़ने में सहायता हो सकती है, किस सॉफ्टवेयर की सहायता से उनके शिक्षक अपने छात्रों से जुड़ सकते हैं, यद्यपि इस पर सरकार पर्याप्त ध्यान दे रही है, फिर भी अगर इसका ज्ञान प्राथमिक शिक्षा से ही दिया जाए, ग्रामीण क्षेत्रों के छात्रों को भी दिया जाए, तो आज की स्थितियों से निपटने में सहायता मिलेगी। इस तरह के विषय वस्तुओं को पाठ्यक्रम में सम्मिलित करना अग्रदर्शिता एवं दूरदर्शिता के सिद्धांत को दर्शाता है।
नेक्स्ट है रुचि का सिद्धांत। हम जानते हैं कि अनेक स्तर के बालक होते हैं, अनेक स्तर की कक्षाएँ होती हैं। प्राथमिक स्तर जो कि बालक पढ़ते हैं, सेकेंडरी एजुकेशन या माध्यमिक शिक्षा जो कि किशोर पढ़ते हैं, और फिर उच्च शिक्षा किशोर एवं प्रौढ़ दोनों पढ़ते हैं। उनकी रुचियों में पर्याप्त भिन्नता होती है, उनकी आवश्यकताएँ अलग-अलग होती हैं। इसलिए मनोविज्ञान का ध्यान रखते हुए छात्रों की रुचियों के अनुसार पाठ्यक्रम का निर्माण करते हैं। आधुनिक एवं नए उदाहरणों का समावेश करते हैं, चित्रों एवं ग्राफों का प्रयोग करते हैं, तो बच्चे रुचि लेकर पढ़ते हैं। और जब रुचि लेकर पढ़ेंगे तो जितने भी विषय वस्तुओं का वो अध्ययन करेंगे उनके मानस पटल पर अंकित हो जाएगा। नेक्स्ट है सृजनात्मकता या क्रिया का सिद्धांत। ऐसा माना जाता है कि जब बच्चे क्रिया करके पढ़ते हैं, जब बच्चे कार्य करके पढ़ते हैं, तो जो सीखी गई विषय वस्तु है वो स्थायी रूप से उनके मानस पटल पर अंकित हो जाता है। इसलिए पाठ्यक्रम क्रिया आधारित होना चाहिए, क्योंकि पाठ्यक्रम के क्रियाशीलता आधारित होने से उनमें सृजनशीलता आती है। छात्र सृजनशील बनते हैं, नए-नए विचार उनके मन में आते हैं, नए-नए निर्माण करने की क्षमता उनके अंदर आती है, और जो करके सीखते हैं उनका ज्ञान स्थायी हो जाता है। उनको स्वतंत्र चिंतन का अवसर मिलता है। और जब उनके द्वारा कार्य किया जाता है और उसको प्रोत्साहन भी मिलता है तो उन्हें करके सीखने की प्रेरणा मिलती है। इसलिए इस तरह के पाठ्यक्रम का समावेश होने से हमें सृजनात्मकता का सिद्धांत का अनुपालन होता हुआ दिखाई देता है। इसलिए जब हम पाठ्यक्रम में क्रियाशीलता, सृजनशीलता, स्वतंत्र चिंतन करने की क्षमता का समावेश करते हैं, ऐसे विषय वस्तुओं का समावेश करते हैं जिससे उनके अंदर सृजनशीलता आए, स्वतंत्र चिंतन की क्षमता आए, तो ऐसे हम समझते हैं कि यह सृजनशीलता के सिद्धांत का अनुपालन किया गया है। नेक्स्ट है स्तरानुकूलता का सिद्धांत। बार बार चर्चा की गई है, पहले भी चर्चा की गई है कि स्तर के अनुसार, चाहे वह कक्षा का स्तर है, चाहे वह आयु का स्तर है, उसके अनुसार छात्रों की, बच्चों की, शिक्षार्थियों की शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक और सामाजिक विकास में भिन्नता होती है।
इन्हीं शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक और सामाजिक विकास में भिन्नता के आधार पर पाठ्यक्रम को बनाना चाहिए, चाहे वो प्राथमिक शिक्षा हो, उच्च प्राथमिक शिक्षा हो, पूर्व माध्यमिक शिक्षा हो या माध्यमिक शिक्षा हो या उच्च माध्यमिक शिक्षा हो, आदि के जो पाठ्यक्रम हैं, इन स्तर के अनुसार, उनके उद्देश्य के अनुसार जब पाठ्यक्रम की रचना की जाती है तो ऐसा माना जाता है कि स्तरानुकूलता के सिद्धांत का अनुपालन किया गया है। नेक्स्ट है सुसंबद्धता का सिद्धांत। सुसंबद्धता का मतलब बच्चों के वास्तविक जीवन से सुसंबद्धता। पाठ्यक्रम का विषय एवं पाठ सामग्री में सुसंबद्धता, विषय एवं पाठ सहगामी क्रियाओं में सुसंबद्धता या विद्यार्थियों के द्वारा विद्यालयों में या विद्यालयों के बाहर की जाने वाली क्रियाओं में भी सुसंबद्धता। तो इस तरह के सिद्धांतों का अनुपालन करते हुए पाठ्यक्रम की रचना जब की जाएगी तो विद्यार्थियों के द्वारा जो सीखा गया ज्ञान है, जो अध्ययन की गई विषय वस्तु है, उनके द्वारा लिया गया अनुभव, उनके द्वारा की गई क्रियाएं उनके जीवन से संबंधित होंगी और वह अपने दैनिक जीवन में, अपने भविष्य में इस सीखे गए ज्ञान का उपयोग कर सकते हैं। इसलिए पाठ्यक्रम को सुसंबद्ध करके प्रस्तुत किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है सामान्यीकरण का सिद्धांत। सामान्यीकरण का अर्थ है सीखे हुए ज्ञान एवं क्रियाओं का प्रयोग करना, यानी जो भी विषय वस्तु या जो भी क्रियाएं विद्यार्थी सीखता है, जो भी प्रशिक्षण विद्यार्थी प्राप्त करता है, उसका दैनिक जीवन में उपयोग कर सके, उसके लिए विषय वस्तु दैनिक जीवन में उपयोगी हो, उसका अपने जीवन में सामान्यीकरण कर सके, जनरलाइज कर सके कि जो वह ज्ञान सीखा हुआ है वो निरर्थक नहीं है, व्यर्थ नहीं है, उसका दैनिक जीवन में उपयोग है। तो इस तरह के जब विषय वस्तुओं का पाठ्यक्रम में समावेश किया जाता है तो ऐसा माना जाता है कि इसमें सामान्यीकरण के सिद्धांतों का अनुपालन किया गया है। शिक्षार्थियों, इस प्रकार आज हमने पाठ्यक्रम के अर्थ पर विस्तार से चर्चा किया। विभिन्न विद्वानों के परिभाषाओं के आधार पर उनके अर्थ को और स्पष्ट रूप में जानने का प्रयास किया।
और विभिन्न विद्वानों की परिभाषाओं के विश्लेषण के आधार पर पाठ्यक्रम की क्या प्रकृति है, इसको भी स्पष्ट रूप में समझने का प्रयास किया। पाठ्यक्रम कितने प्रकार का है, इस पर विस्तार से वर्णन किया गया और पाठ्यक्रम निर्माण के कौन-कौन से सिद्धांत हैं, इसको भी स्पष्ट रूप में चर्चा किया गया। उम्मीद है आपके लिए यह उपयोगी रहा होगा। आपने मेरे लेक्चर को ध्यान से सुना, इसके लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद। पुनः अगले लेक्चर में हम एक नए विषय के साथ उपस्थित होंगे। आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।